आप देख रहे हैं JK News Today और मैं हूं रमन सैनी। Pakistan में इस समय जो हालात बने हुए हैं, जो आंतरिक कलह मची हुई है, जिस तरीके से राजनीतिक इमरजेंसी का माहौल है, उसका कोई भी असर भारत पे या फिर सीधे तौर पर Jammu Kashmir पे पड़ता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। ये बड़ा बयान आज भारतीय सेना के चीफ जनरल मनोज पांडे की तरफ से दिया गया। जनरल मनोज पांडे ने एक अंग्रेजी चैनल टाइम्स नाउ के कॉन्क्लेव में ये बातें कही हैं और उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि Jammu Kashmir में हालात सुधरे हैं, सीमा पर हालात मजबूत बने हुए हैं और इसका कोई भी असर जो Pakistan के अंदर जो हालात बने हुए हैं इसका कोई भी असर भारत में या Jammu Kashmir में पड़ता हुआ नहीं दिखाई देगा, इसका कोई मेजर इंपैक्ट जो है वो दिखाई नहीं देगा। उन्होंने कहा कि जो 25 फरवरी 2021 को सीज फायर लागू किया गया था वो पूरी तरीके से इंटैक्ट है और जिस तरीके से पूरी kashmir वादी के अंदर सुरक्षा के हालात अंडर कंट्रोल हैं और सीधे तौर पर अगर हम ये कहें तो एक क्वेश्चन का जवाब देते हुए उन्होंने ये बातें कही हैं जिसमें उन्होंने उनसे पूछा गया था कि जो इम्पैक्ट है Pakistan के अंदर सिचुएशन का, उसका Jammu Kashmir पे क्या असर पड़ सकता है। उन्होंने कहा कि एलओसी पर किसी भी तरीके का कोई मेजर हैपनिंग होगी ऐसा लगता नहीं है और साथ में ही हिंटरलैंड के अंदर भी सिचुएशन जो है वो काफ़ी बेहतर है। हम पूरी तरीके से तैयार हैं, भारतीय सेना पूरी तरीके से सतर्क है। और जब उनसे पूछा गया कि जो 20 अप्रैल को पुंछ में जिस तरीके से भारतीय सेना पर हमला हुआ और भारतीय सेना के एक व्हीकल पर हमला हुआ जिसमें 5 भारतीय सेना के जवान शहीद हुए थे, क्वेश्चन पर रिस्पॉन्ड करते हुए उन्होंने कहा कि ये चिंता का विषय है और इसके लिए हमारी फोर्सेस जो हैं वो पूरी तरीके से डिप्लॉयड हैं और हम हर हाल में उन हमलावरों को पकड़ेंगे। साथ ही साथ में हाल ही में जो kashmir घाटी के अंदर एक टारगेटेड किलिंग हुई है जिसमें Jammu के उधमपुर के रहने वाले दीपू जो वर्कर था अनंतनाग में उसे मारा गया, तो उस पर भारतीय सेना के चीफ ने कहा कि ये सिचुएशन को सेंसेशनलाइज करने की कोशिश जो है वो की जा रही है। Jammu Kashmir के पुंछ में भारतीय सेना के ट्रक पर जो हमला हुआ था और जिस तरीके से kashmir घाटी में एक टारगेट किलिंग हुई है, उसके बाद भारतीय सेना के अध्यक्ष जनरल मनोज पांडे का ये पहला इंटरव्यू था और जिसमें उन्होंने साफ तौर पर कहा कि Jammu Kashmir में Pakistan की स्थिति का कोई असर पड़ेगा ऐसा दिख नहीं रहा है। Raman Saini, JK News Today.